असलाम वालेकूम जुले नमस्ते सस्त्रीकाल नाजरीन आज हम बात करेंगे करगिल लदाख की युनें ट्रेटी ओफ लदाख के बारे में आपने सुना होगा जो की 31 अक्टोबर 2019 में बना था यूटी ओफ लदाख में दो जिस्टिक्स है एक हे लेह और दुसरा है करगिल तोस्तों आज हम बात करेंगे करगिल लदाख की बेसिकली करगिल जो है दो वोट्स मिलके बने है एक हे खर और दुसरा किल खर मिन्स कैस्टल यानि किल्ला और किल मिन्स सेंटर कहने के मतलब यह हुआ कि करगिल जो है फोर्ट के बीच में है अगर हम करगिल को मैप प्रांज बिल्स किल्स कहने के मतलब सिर्नगेर से बी 200 किलो मेटर लए से 200 किलो मेटर और करदो से बी 20 किलो मेटर पुराने जमाने में कारगिल को एक trade center भी कहा जाता था जिसमें चाइना से, Central Asia से और इंडिया के अलग-अलग हैस्थूं से लोग trade के लिए आते थे ये लोग कोई tea लेके, carpets लेके, slicks लेके और पुराने जमाने के precious tune होते थे वो लेके आते थे और अपना trade करके वो अपस चले जाते थे इसलिए कारगिल को एक historical meeting point भी कहा जाता है अगर हम कारगिल की population की बात करें तो 2011 के census के इसाब से कारगिल में total population है 1.41 lakh और हम area की बात करें तो 14,086 km2 है चलिए कारगिल को और करीब से देखते हैं दोस्तों आपको पता है होगा यूटी लदाख जो है दो डिस्टिक्स से बने हुए एक है ले और है दोस्तरा कारगिल इस वक्त हम है कारगिल के ऐसे point of view पे जहां यहां से आपको कारगिल का maximum area cover करेंगे यहां से आपको एक अच्छी एक बहतरीन नजरा आपको दिखने का मिलेगा यह जो आपको ठीक मेरे देख रहे हैं यहां कारगिल का मेंबार्किट और इस वक्त वक्त यह यह और इस जो बील्डिंग है वह है जो कि पुएंट सीटी को यह जो है एक पुएंट सीटी है यह जो ब्रिज है और मैंन मार्केट को कनेक्ट करती है और यह आप करें डैम नजर आ रही है वह है इकबाल माक्रो प्रोजेक्ट जो कि बहुत पुरानी है लगबग 20-25 साल के करीब है लेकिन अच्छी बाद यह है इसे काम चल रही है इकबाल प्रोजेक्ट जो है यहां से स्कार्ड होता है इसी का डैम बनाया गए यहां से सुरू रिवर का पानी इस्तियाम्य दहुक्र करके कनाल के फ yapılव एकबाल प्रोजेक्ट में किसी पानी का इस्तियामाल की हुआ है एक्चुल में एक एकबाल प्रोजक्त है वो 1995 में अप्लिट हुआ था इसे समाल प्रोजेक्ट इस अबॉट सी पॉएंड 7 5 मेगवर्ट्स और आज भी एकबाल प्रोजेक्ट चल रहा है और विजली पैदा हो रही है इसी प्रोजेक्ट से तो थोड़ा बोट आपको एकबाल प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी देना चाहता था यह था एक बारे में थोड़ी से जानकारी इस वक्त हम है बरु सिटी में यहां से कुछ आपको अच्छी और खूपसुरत सा नजारा देखने को मिलता है यह जो आपको ग्रोंड दिख रहा है वो है फिस सुल्टांचो स्टूडियम जो कि बहुत मश्यूर है यहां पर दिस्टिक्स लेवल के सारे मैचिस चाहिए फुटबाल हो चाहिए क्रिकेट हो जो भी मैचिस और फेस्टिवल्स सारे इसी ग्रोंड में खेला जाता है और बगल में आपको एक टी एफसी कार्गिल यानि की टूरिस्ट फैसलेशन सेंटर यह जो बिल्डिंग दीख रहा है वो टूरिस्ट फैसलेशन सेंटर कार्गिल है जो कि टूरिजम को बढ़ावा देने के लिए और यह जो रिवर के उस पार आपको एक कलोनी नजर आ रह मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खोदा हाफिश्ट